नमस्कार साथियों, 24gstudy में आपका फिर से स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं reet के तमाम मुद्दों के बारे में, जिनसे गर्मा गर्मी का माहौल ज़्यादा तेज़ हो चुका है। दोस्तों, जैसा कि reet का माहौल चल रहा है उस हिसाब से बच्चों में ये काफ़ी असमंजस देखने को मिल रहा है कि reet की भर्ती है वो रद्द होने वाली है या आगे क्या होगा। reet की भर्ती की प्रक्रिया जो है वो पूरी होने वाली है, 9 फरवरी तक जो reet की भर्ती है वो पूरी होगी या नहीं होगी, ये काफ़ी बच्चों के मैसेज कमेंट्स आ रहे थे, काफ़ी कॉल्स आ रहे हैं कि सर क्या होने वाला है क्या नहीं होने वाला है। बात करेंगे इसके बारे में। मुख्य सवाल जो है हमारे तीन सवाल रहने वाले हैं इस वीडियो में। पहला सवाल हमारा ये है कि reet की भर्ती है उसकी रद्द होने के चांसेस जो है, उसका जो डर है वो बच्चों में काफ़ी है, तो उसका क्या होगा। दूसरी बात ये कि reet की भर्ती आगे जो एसओजी जांच कर रही है उसमें आगे क्या होने वाला है, क्या-क्या होगा, क्या-क्या हो सकता है, हम डिस्कस करने वाले हैं। इसके अलावा हम बात करेंगे जो सबसे बड़ा सवाल हमारा जो है कट ऑफ का। दोस्तों, जैसा कि कट ऑफ कट ऑफ का खेल खेलते हैं हर भर्ती के अंदर, इसमें भी हम बात करने वाले हैं कट ऑफ के बारे में। जो यूट्यूब के चैनल है कितनी कट ऑफ बता रहे थे और अब कितनी कट ऑफ रहने वाली है उसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। ज़्यादा हम डिस्कस नहीं करेंगे, ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं रहने वाली है। अगर चैनल पर आप पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को डिसलाइक भी कर सकते हैं, वो आपकी मर्जी है। जैसा भी आपको कंटेंट आपको अच्छा लगे तो आप लाइक कर दीजिए, ज़्यादा जोर ज़बरदस्ती नहीं है। इसके अलावा हम बात करने वाले हैं वीडियो के अंदर, जैसे reet का जो गर्मा गर्मी का माहौल है, बता दूं मैं आपको, इसका कारण सबसे बड़ा ये है कि जो reet का पेपर आउट हुआ है, लीक हुआ है, क्यों हुआ, इसका रीजन सबसे बड़ा आपको सामने ही स्पष्ट दिखाई दे रहा है। सरकार ने संकेत जारी कर दिए, जैसा कि डीपी जारौली को बर्खास्त किया है। डीपी जारौली माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के अध्यक्ष थे, अब वो अध्यक्ष नहीं है, उन्हें अध्यक्ष पद से बर्खास्त कर दिया है। सबसे पहला सवाल हमारा कि जो reet की भर्ती है उसके रद्द होने का डर जो बच्चों के मन में है वो सही है या गलत है। बात करें दोस्तों, जो मेरा ओपिनियन है, सबसे पहला ओपिनियन मैं बता दूं कि जो reet की भर्ती है उसका रद्द होना कोई इलाज नहीं है। reet की भर्ती है उसमें उसका अगर रद्द हो जाए उसे, तो उसका सबसे बड़ा नुकसान जो है वो उन बच्चों को जाएगा जिन बच्चों ने मेहनत की है, 12-13 घंटे उन्होंने स्टडी की है, दिन रात एक किया है, उन बच्चों को काफ़ी नुकसान देखने को मिल सकता है। मेरे टच में काफ़ी ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने मेहनत की है दिन रात, मैसेज भी आया कि सर अगर reet रद्द हो गई तो हमारा क्या होगा, हम आगे क्या करेंगे, अब हमें क्या करना चाहिए, बार बार मन में ये डर आ रहा है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अभी तक सरकार का अपडेट ये है कि सरकार नहीं चाहती कि reet रद्द हो, सरकार ये भी नहीं चाहती कि सीबीआई जांच हो।
दोनों ही काम सरकार नहीं चाहती है। सरकार ने जो सारी ज़िम्मेदारी सौंप रखी है वो एसओजी को सौंप रखी है। अब आगे देखते हैं एसओजी क्या करने वाली है। एसओजी ने भी साफ-साफ मना कर दिया कि reet रद्द नहीं होगी, हम सिर्फ लेवल टू की जांच कर रहे हैं, लेवल वन में हमें ऐसा कोई मामला देखने को नहीं मिला है। इसकी हम डिस्कस करेंगे आगे, आगे वाले सवाल में हम बात करने वाले हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहला जो काम था एसओजी का कि जो मुख्य आरोपी पकड़े थे, देश के जो लाल थे, काफ़ी लाल थे, भजन लाल, बत्ती लाल, पृथ्वी लाल, काफ़ी लाल थे, इनको पकड़ा गया। इसके बाद में जो आरएस लेवल के अधिकारी है उनको बर्खास्त भी किया, अरविंद और जो अपने डीपी जारोली है इनको बर्खास्त कर दिया। अब डीपी जारोली है उनका रुख जयपुर की तरफ हो गया है, वो जयपुर की तरफ रवाना हो चुके हैं मुख्यमंत्री जी से मिलने। आगे क्या डिस्कस करेंगे वो उनका मैटर है, उनका काम है। अब उनको बर्खास्त कर दिया है क्योंकि उन्होंने अपना काम जिम्मेदारी से नहीं किया। अब देखिए दोस्तों, जो लेवल फर्स्ट और लेवल सेकंड की बात करें, जैसा कि मैटर सामने आ रहा है, काफ़ी मैसेज, काफ़ी जो न्यूज़ सामने आ रही है, टेलीग्राम ग्रुप पर बच्चों के डिस्कस चल रहे हैं कि सर ये जो लेवल फर्स्ट और लेवल सेकंड का मामला है कि लेवल फर्स्ट का पेपर लीक नहीं हुआ है तो लेवल फर्स्ट का पेपर रद्द नहीं होने वाला, लेवल सेकंड का पेपर लीक हुआ है, काफ़ी आरोपी पकड़े गए हैं तो उसका पेपर रद्द हो सकता है। सबसे बड़ा मुद्दा रद्द होने का है। मैं बता दूं कि पेपर रद्द नहीं होने वाला है, रद्द होने से कोई इलाज नहीं है, बड़े से बड़ा जो मगरमच्छ है वो रद्द होने से हाथ में नहीं आने वाला दोस्तों। तो सबसे बड़ा काम हमारा ये है कि पद बढ़ाने की मांग होनी चाहिए, इसके अलावा जो सीबीआई जांच है उसकी मांग होनी चाहिए। सबसे बड़ा ओपिनियन मेरा यही है कि इस भर्ती के अंदर, reet की भर्ती में जो जायज़ मांग है वो ये है कि पद बढ़ाकर 40 से प्लस किए जाए और इसके अलावा जो सीबीआई जांच है वो होनी चाहिए। दोस्तों, नाजायज़ मांग हम नहीं कर सकते। अब जैसे कि बच्चे बोल रहे हैं कि सर पद जो है वो पचास हज़ार किए जाए, बावन हज़ार किए जाए, पचपन हज़ार किए जाए, तो सरकार की जायज़ जो बनती है वो दस से बारह हज़ार पद बढ़ाने को तैयार बैठी है सरकार। अब अगर ये मांग हम रखते हैं चालीस से बयालीस हज़ार पद हो जाएं तो सरकार बिल्कुल हमारी मांग मांग सक, मान सकती है। इसके अलावा अगर सीबीआई जांच की मांग करे तो वो भी मान सकती है। अब सीबीआई के हाथ में अगर ये फंडा चला जाता है तो काफ़ी हमें मुख्य जो आरोपी है वो हाथ लगने वाले हैं, बड़े से बड़ा मगरमच्छ भी हमारे हाथ में आ जाएगा। काफ़ी दिक्कत आती है हर भर्ती के अंदर, काफ़ी न्यूज़ ऐसे देखने को मिलती है कि हर भर्ती में पेपर लीक हुआ है, अभ्यर्थी पकड़े गए हैं। तो ये जो जड़ें हैं वो काफ़ी गहरी है, उनको ख़त्म करना, उनको निकालना हमारा जो मेन काम है, उनको निकालना है, ख़त्म करना है। अगर वो जड़ें निकल जाती है तो हर एक भर्ती है राजस्थान की वो बिना लीक हुए, बिना रद्द हुए हो सकती है दोस्तों। अब इसका जो सबसे बड़ा नुकसान है वो बेरोजगार है, जो गरीब घर के बच्चे हैं उनको देखने को मिलता है, उनकी क्या हालत होती है ये हम ही जानते हैं दोस्तों, आप भी जानते हैं, आप भी बिल्कुल नॉर्मल परिवार से हैं, आपको भी नुकसान देखने को मिलता है जो भी भर्ती रद्द होती है। अब पिछली जो भर्तियाँ रद्द हुई है, जैसे कि मैं बात करूँ 2010 की जो सब इंस्पेक्टर की भर्ती है, 2014 के अंदर अध्यापक की भर्ती, इसके अलावा मैं बात करूँ 2013 के अंदर जो एलडीसी की भर्ती है वो भी रद्द हो चुकी थी। मैंने एग्जाम दिया था एलडीसी का। 2013 की भर्ती का काफ़ी तैयारी करने के बाद भी वो भर्ती सिरे नहीं चढ़ी, उसका जो एग्ज़ाम है वो रद्द हो चुका था। अब मेरे पे क्या बीती वो मैं ही जानूं। इसके अलावा काफ़ी भर्तियां हैं, जैसे खान विभाग की जो कांस्टेबल की भर्ती है उदयपुर से निकली थी, ये अभी जो फ़िलहाल भर्ती थी 2014-15 के करीब थी, वो भी कैंसिल हो चुकी थी। तो ऐसी काफ़ी भर्तियां हैं जो रद्द हो चुकी थी। काफ़ी आरएएस अधिकारियों पे गाज गिरी, कैंसिल भी हुए पेपर। अब जो reet का जो माहौल बना है गर्मा गर्मी का, वो ये देखने वाली बात होगी कि अगर सीबीआई के पास जांच जाती है तो मैटर जो है वो काफ़ी लंबा चलेगा, तो कोर्ट का स्टे भी आ सकता है। इसी बीच जो कुछ न्यूज़ चल रही है कि कोर्ट के अंदर ये केस गया है, याचिका लगाई है किसी ने कि जो सीबीआई जांच होनी चाहिए इसके अंदर और जो इसकी नियुक्ति प्रक्रिया उस पर स्टे लगना चाहिए। तो हो सकता है कि कोर्ट से निर्णय आ जाए कि स्टे लग जाए इस भर्ती पर, भर्ती रुक जाए, भर्ती प्रक्रिया है वो रोक दी जाए। इसके अलावा सीबीआई के हाथों में ये जांच चली जाए। तो ऐसा अगर कुछ हो जाता है तो reet के जो परीक्षा है उसके रद्द होने की भी काफ़ी चांस बढ़ जाते हैं। लेकिन अभी तक जो अपना ओपिनियन है, जायज़ मांग जो हमारी यही है कि सीबीआई जांच होनी चाहिए और reet रद्द नहीं होनी चाहिए। अगर reet रद्द हो गई तो उन बच्चों के साथ धोखा होगा जिन बच्चों ने दिन रात मेहनत की है। अब देखिए दोस्तों, अगला सवाल हमारा ये है कि आगे क्या होने वाला है, क्या-क्या हो सकता है। नंबर एक बात दोस्तों, मैंने बता दिया आपको कि सीबीआई जांच आती है, सीबीआई जांच आती है तो इसमें काफ़ी नुकसान देखने को मिल सकता है। reet की भर्ती जो है वो रद्द होने के कगार पे हो सकती है, क्योंकि सीबीआई जांच अगर होगी तो जो जड़े हैं, जो बड़े से बड़ा मगरमच्छ जो आपको मैं बता रहा हूं वो हाथ लग सकता है। इसके अलावा और क्या हो सकता है, ये हो सकता है कि reet जो लेवल फर्स्ट है उसके अंदर पेपर लीक नहीं हुआ है। अब मैं नहीं कह रहा कि लीक नहीं हुआ है, हो सकता है लीक हुआ होगा पेपर, लेकिन इसके कोई, उसकी कोई शिकायत नहीं है, कोई जानकारी नहीं है, ऐसा कोई खुलासा नहीं हुआ है, एसओजी ने खुलासा नहीं किया है कि लेवल फर्स्ट का पेपर बाहर गया हो। तो बड़ा बड़ा यही मानना है कि लेवल टू के काफ़ी पेपर बाहर गए हैं, काफ़ी सेंटर काफ़ी ठिकानों पर गए हैं। जैसे कि कुछ जिलों में, जालोर की बात करूं मैं, कुछ सवाईमाधोपुर, कोटा, इनकी बात करूं, यहाँ तक जिले जो तेरह से चौदह जिले एसओजी ने गिनाए हैं वहां तक ये पेपर गए हैं, काफ़ी ठिकानों पर गए हैं। तो ये देखने वाली बात होगी कि कितने अभ्यर्थी reet के हैं ऐसे फर्जी साबित होते हैं जिनको अयोग्य घोषित किया जाते हैं, किया जाएगा। वो देखने वाली बात होगी कितने अभ्यर्थी सामने आते हैं, एसओजी कितनी गहराई तक इसकी जांच करने वाली है, क्या एसओजी इसमें सफलता हासिल करती है या नहीं, ये देखने वाली बात होगी। नौ फरवरी को उपेंद्र यादव ने, बेरोजगार संघ के जो पूर्व अध्यक्ष अध्यक्ष जो है उपेंद्र यादव, उन्होंने घोषणा की है नौ फरवरी को विधानसभा घेराव की, तो वो भी कोशिश कर रहे हैं।
नौ फरवरी तक देखना होगा कि क्या हो पाता है, क्या नहीं हो पाता है, ये देखने वाली बात होगी। अब तीसरा सवाल हमारा ये है कि जो reet की कट ऑफ है वो क्या रह सकती थी और क्या अब रहेगी। अब जो यूट्यूब चैनल है आप देख सकते हैं, मैंने भी चैनल पे कट ऑफ डाली है, आप कट ऑफ देख सकते हैं, कुछ चैनलों की कट ऑफ देख सकते हैं, कितनी कितनी कट ऑफ बताई है। अब जो काफ़ी मैं कह रहा हूं कि अगर ओपिनियन जो था सीबीआई जांच और जो पद बढ़ाकर किए जाएं वो पचास हज़ार तक, चालीस से पैंतालीस हज़ार, पचास हज़ार, जो भी मांग, मांग आपको जायज़ लगे, अगर उतने पद बढ़ जाते हैं तो जो कट ऑफ है उसमें गिरावट देखने को आपको मिल सकती है। दो से तीन नंबर गिरावट आपको देखने को मिल सकती है कट ऑफ में, अगर ये काम हो जाता है, पद बढ़ जाते हैं और सीबीआई जांच आ जाए तो ठीक है। इसके अलावा और देखिए क्या हो सकता है कि सरकार ये भी कर सकती है कि इस जो परीक्षा है इसको पात्रता परीक्षा कर दे और अगली जो परीक्षा है वो नई परीक्षा लेके उसे मुख्य परीक्षा घोषित कर दे। तो इसमें मुझे नहीं लगता है कि ऐसा कुछ होगा, लेकिन कुछ मैसेज आ रहे थे बच्चों के, उन्होंने सजेशन किया था कि सर ऐसा भी हो सकता है कि पात्रता परीक्षा है उसको घोषित कर दे ये वाली, और आगे वाली परीक्षा है उसको मुख्य परीक्षा घोषित कर दे, ये भी हो सकता है। हो सकता है कि सरकार लॉलीपॉप दे दे, जो पद है वो बढ़ा दिए जाएं और इधर इसको जो नियुक्ति प्रक्रिया है वो जारी रख दी जाए। अब सरकार ये भी कर सकती है कि जहां सरकार कह रही थी कि जुलाई में ज्वाइनिंग जो है नियुक्ति है वो मिलेगी, लेकिन इसके चलते हो सकता है सरकार जल्दी से जल्दी ज्वाइनिंग करवा दे, फरवरी मार्च के अंदर ये ज्वाइनिंग करवा दे, ये भी हो सकता है। अब कट ऑफ के अंदर भी आपको गिरावट देखने को मिल सकती है। जो कट ऑफ है उसका मेन रीजन आपको मैंने बता दिया कि पद बढ़ जाए तो कट ऑफ में गिरावट देखने को आपको बड़ी बड़ी मिल सकती है। कट ऑफ की वीडियो मैंने डाल रखी है चैनल पर, आप देख सकते हैं वहां जाकर। आगे हम बात करेंगे इसके अलावा जो कुछ भी reet में गर्मा गर्मी का माहौल चल रहा है उसमें बात करने वाले हैं। बने रहिए 24gstudy के साथ। 24gstudy को सब्सक्राइब कर लीजिए, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप की लिंक दे रखी है, वहां जाकर आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं।